महाराष्ट्र के विरार में स्थित कोविड डेडिकेटेड विजय वल्लभ अस्पताल के ICU में शुक्रवार के तड़के आग लग गई। तेरह corona मरीजों की इस आग के चपेट में आकर जान चली गई है।
Corona संकट के बीच महाराष्ट्र के अस्पतालों में एक के बाद एक बड़े हादसे हो रहे हैं। नासिक के जाकिर हुसैन अस्पताल में ऑक्सीजन लीकेज की वजह से अभी 22 corona मरीजों की मौत का मामला ठंडा नहीं हुआ था कि मुंबई के विरार स्थित विजय वल्लभ अस्पताल में आग लग गई। इस हादसे में 13 corona मरीजों की मौत हुई है। मुंबई के विरार स्थित विजय वल्लभ अस्पताल में शुक्रवार तड़के आग लगने से कोविड के 13 मरीजों की जलकर मौत हो गई। फायर डिपार्टमेंट के मुताबिक अस्पताल के ICU में 17 मरीजों का इलाज चल रहा था। सुबह सवा तीन बजे शॉर्ट सर्किट से लगी आग साढ़े पाँच बजे तक आग पर काबू पा लिया गया।
आज विरार में जो घटना हुई है, अस्पताल में आग लगने के बाद कई लोगों की मृत्यु वहाँ पर हुई। ये महाराष्ट्र में लगातार पिछले छः महीने में पांचवी घटना है। भंडारा में घटना हुई, ईशान्य मुंबई में घटना हुई, नासिक में घटना हुई, nagpur में घटना हुई और अब विरार में भी उसी प्रकार की घटना यहाँ पर घटी है। और हर दुर्घटना के बाद, हर अग्निकांड के बाद हम ये कहते हैं कि इसकी जांच करेंगे, जांच तो करनी पड़ेगी, लेकिन फायर सेफ्टी ऑडिट की बात लगातार मुख्यमंत्री जी कहते हैं, वो हो नहीं पा रहा है। अभी कोविड हॉस्पिटल्स के ऊपर बहुत प्रेशर है। ऐसे समय सरकार ने एक यंत्रणा तैयार करनी चाहिए और उस यंत्रणा के माध्यम से सरकार ने इसका फायर सेफ्टी ऑडिट करना चाहिए। अभी के समय हम इतना ही कह सकते हैं कि हमारी प्रार्थनाएं और संवेदनाएं जिनको मृत्यु आई है उनके परिवार के साथ में है। सर, राजेश।
मिली जानकारी के अनुसार विजय बल्लभ अस्पताल के corona मरीजों को नजदीकी अस्पताल में भर्ती कराया जा रहा है। मौके पर आला अधिकारी पहुंच रहे हैं। अभी हॉस्पिटल प्रबंधन की लापरवाही पर कोई कार्रवाई नहीं की गई है। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने जांच के आदेश दिए हैं। INBCN NEWS के लिए अभिषेक पानसे की रिपोर्ट।